नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ क्लास 12th के physicaleducation के स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों, इसके अंदर हम पढ़ेंगे चैप्टर थर्ड योग और जीवन शैली, जो कि आपका सेकेंड टर्म के cbsE एग्ज़ाम में आने वाला है। तो दोस्तों, टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आसन के साथ। आसन क्या होता है? तो शरीर की वह मुद्रा जो कि मूल रूप से ध्यान में बैठने के लिए प्रयोग में लाई जाती है तथा बाद में हर योग तथा आधुनिक योग के विभिन्न आसनों में, जैसे खड़े हुए आसन जिसको हम त्रिकोणासन भी बोलते हैं, बैठे हुए आसन जिनको हम पद्मासन बोलते हैं, लेट कर जो आसन लिए जाते हैं जिनको हम स्वासन बोलते हैं, और इसके अतिरिक्त उल्टे होकर जो हम आसन करते हैं उनको हम शीर्षासन बोलते हैं, संतुलन वाले आसनों को हम कुटुकासन बोलते हैं और आगे की ओर झुकने वाले आसनों को हम पश्चिमोत्तासन बोलते हैं, पीछे की ओर झुकने वाले आसन को हम धनुरासन बोलते हैं। इन सबको आपस में जोड़ती है। दोस्तों, पतंजलि के अनुसार आसन क्या है? तो स्थिर सुख मासानम पतंजलि योग सूत्र के अनुसार आसन एक स्थिर एवं सुखदायक स्थिति है। क्या है? एक स्थिर, एक स्थिर और सुखदायक स्थिति क्या कहलाती है? आसन कहलाती है। बात कर लेते हैं आसन करने के क्या लाभ हैं। तो रोग निवारक के रूप में अध्ययनों से यह पता चलता है कि आसन से लचीलापन आता है, शक्ति स्वयं के संतुलन में सुधार होता है, इससे तनाव भी कम किया जा सकता है और विशेष रूप से लाभ देती है ये किस तरह की बीमारी में? AASTHAMA में और मधुमेह जैसी बीमारी में। तो हम इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे कि मधुमेह से आसनों से क्या बचाव किया जा सकता है, कैसे बीमारी को कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है, और सेम ऐसा ही AASTHAMA के बारे में। तो दोस्तों, आसनों के नियमित अभ्यास से मानसिक स्पष्टता तथा शांति पैदा होती है, शरीर में जागरूकता बढ़ती है, तनावों से छुटकारा मिलता है, एकाग्रता आसन करने से बढ़ती है और यहाँ तक कि, कि स्वयं के प्रति जागरूकता भी बढ़ती है। जब भी व्यक्ति आसन करने हेतु अपनी चटाई को बिछाता है तथा विभिन्न मुद्राओं द्वारा अपने शरीर को घुमाता है तो वह अनगिनत स्वास्थ्य लाभों को प्राप्त करना शुरू कर देता है और यहीं से हमें आसन लाभ देना शुरू कर देते हैं। बात कर लेते हैं जीवन शैली संबंधित रोगों की रोकथाम में योग की क्या भूमिका है।
जीवन शैली संबंधित विकारों के प्रबंधन में सदैव योग के मौलिक सिद्धांतों की चर्चा की जाती है, जिसमें व्यक्ति का उचित दृष्टिकोण तथा मनोवैज्ञानिक विकास शामिल है। योगी की जीवन शैली एक समग्र कला एवं विज्ञान है, जिसके अभ्यास द्वारा तनाव प्रबंधन, चयापचय का सामान्य होना, स्थलीकरण, कल्पना शक्ति में वृद्धि तथा प्रचलित रोग जैसे मधुमेह व उक्त रक्तचाप आदि का नियंत्रण किया जा सकता है। दोस्तों, जीवन शैली के विकार कौन-कौन से हैं बात करें तो, तो सबसे पहले आ जाता है मोटापा, दूसरे नंबर पे मधुमेह, तीसरे नंबर पे AASTHAMA, चौथे नंबर पे उक्त रक्तचाप और लास्ट में आ जाता है पीठ दर्द। और लगभग हर व्यक्ति इन समस्याओं से आज के समय में जूझ रहा है। तो बात कर लेते हैं मोटापे या स्थूलता की। मोटापा विश्व की समस्या बन चुका है। वयस्कों के साथ साथ बच्चे मोटापे से ग्रस्त हो रहे हैं। मोटापा शरीर की वह दशा है जिसमें शरीर में वसा की मात्रा बहुत अधिक हो जाती है। इसका प्रमुख कारण क्या है? खान पान की गलत आदतें और जीवन शैली, जिसके अंदर हम कुछ करते ही नहीं। सुबह देर से उठना, फिर उसके बाद कुछ भी खा लेना या देर तक भूखे रहना या फिर इसी तरह की और बहुत सी गलतियाँ। दूसरे शब्दों में ये कहा जा सकता है कि वह दशा जब एक व्यक्ति का भार आदर्श भार से 20% या इससे अधिक हो जाए तो उसको मोटापा कह लेते हैं। कहते हैं ना कि भाई अगर तुम्हारी इतनी हाइट है तो तुम्हारा इतना वेट होना चाहिए। बहुत सारे मानक इस तरह से गवर्नमेंट ने डाल रखे हैं। तो अगर उससे 20% ज़्यादा हो गया तो इट मीन्स आप मोटे हो गए। और मोटे होने का क्या कारण है? दो, खान पान की गलत आदत, पाचन प्रणाली का बिगड़ जाना और उसके बाद ढेरों दवाइयाँ खाना, परेशान होना, टेंशन लेना, तनाव लेना, हार्मोन्स में बदलाव होना, या महिलाओं के साथ एक और समस्या हो जाती है कि गर्भ धारण कर लेना, बहुत अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट खाना, बहुत ज़्यादा खाना खाना और काम बिल्कुल ना करना, और कहीं ना कहीं THYROID की चपेट में आ जाना और अपने मोटापे को बढ़ा लेना। और बहुत आ, केस में ये भी देखा जाता है कि भाई क्योंकि मम्मी पापा मोटे हैं इसलिए बच्चे भी मोटे हो जाते हैं, और इस चीज़ को क्या बोल देते हैं हम, वंशानुगत। अब आ जाते हैं कि नुकसान क्या है मोटापे से। तो अनेक स्वास्थ्य जोखिमों के कारण इसको बीमारी का दर्जा भी दे दिया। सबसे पहले तो मोटापा एक बीमारी हो गई। इसके अलावा ये खुद तो आता ही आता है जो हमारे को भद्दा दिखाता है। दूसरा अपने साथ साथ क्या लेकर आता है, मधुमेह, तनाव, कैंसर, गठिया और इसी तरह के और बहुत सारे बेकार बेकार रोग। मोटापे से कैसे छुटकारा मिल सकता है?
अगर हम इन आसनों को करें तो हम मोटापे से छुटकारा पा सकते हैं। पहला है हस्तोत्तानासन, दूसरा त्रिकोणासन, तीसरा अर्ध मत्स्येंद्रासन और चौथा ब्रजासन। सबसे पहले हम बात करेंगे अब ब्रजासन के बारे में। तो ब्रजासन क्या होता है? दोनों पैरों को सामने की ओर सीधा रखकर सबसे पहले बैठ जाएं। अभी मैं आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिखाऊंगी, ये देखिए, ये ब्रजासन की है, ठीक है। और यहाँ पर साथ ही साथ ब्रजासन के फायदे भी लिखे हुए हैं। गठिया में मदद करता है, पीलिया में, सफ़ेद बाल में, कमर दर्द में, साइटिका में, पेट की गैस, पेट के दर्द, पाचन शक्ति, फेफड़ों के रोग, स्मरण शक्ति, मासिक धर्म दोष, हड्डियां वज्र समान, अति निंद्रा को दूर करना, मन को एकाग्र करना और पता नहीं कितने ही फायदे ये बता रहे हैं। तो और क्या है, कुछ नहीं करना, बिल्कुल सिंपल से बैठ जाना है। नीचे पढ़ने की बजाय, थ्योरी में क्या लिखा हुआ है उसको देखने की बजाय अगर हम इस मुद्रा को देखेंगे तो जल्दी से इसको बना लेंगे। और बस इसको देख करके और वैसे ही लिख देना है। क्या करना है, दाएं पैर के घुटने से मोड़कर दाएं नितंब के नीचे रखें, मतलब दोनों पैरों को मोड़ लें और उनके ऊपर बैठ जाएं। पहले एक पैर को मोड़ें और फिर दूसरे पैर को मोड़ें। कमर, गर्दन, सिर को सीधा रखना है। दोनों पैरों के अंगूठों को मिलाना है, एड़ियों को खुले रखना है और घुटने तथा पैर का निचला भाग जमीन पर टिकाए रखना है और दोनों हाथों को जंघाओं पर रखना है, दृष्टि सामने की ओर रखनी है। ये हो जाएगा आपका ब्रजासन। और आपको लाभ क्या-क्या देगा, एक तो ध्यान आप कर सकते हो आसानी से, एकाग्रता बढ़ाएगी। भोजन के बात करोगे तो खाया हुआ भोजन जल्दी से पच जाएगा। और इस तरह की जो उपापचय यानी कि भोजन ना पचने की जो समस्या होती है वो भी ठीक हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों मोटापे के लिए ही दूसरा आसन है ये जो आप देख रहे हैं और इसका नाम है हस्तोत्तानासन। तो इसके अंदर क्या करना है, नीचे से पढ़ने का कुछ नहीं है, तो अपने दोनों पैरों को खोल करके खड़े हो जाना है नीचे और अपने दोनों हाथों को ऊपर उठा लेना है बिल्कुल ताड़ासन की मुद्रा में, और फिर एक बार लेफ्ट और एक तरफ राइट, इस तरह से हमको बारी-बारी से इस मुद्रा को दोहराना है। दोनों को देख लो, सीधे मिलाकर खड़े हो जाओ दोनों पैरों को, और बाकी ये सपना तुम पढ़ लेना क्या ही लिखा हुआ है। इससे क्या लाभ है इसको हम देखते हैं। तो पूरे शरीर को आराम मिलता है, बच्चों का कद बढ़ता है, कमर में लचक बढ़ती है और यहाँ तक कि पेट के जो विकार हैं वो भी ठीक हो जाते हैं, कमर पे से चर्बी कम हो जाती है। तो बहुत ही सिंपल है ये भी। तीसरा आसन है त्रिकोणासन, जो कि हमारे मोटापे को कम करता है। इसमें क्या करना है, दोनों पैर मिलाकर सीधे खड़े हो जाएं। ये देखो, ये जो त्रिकोणासन कर रहे हैं, सबसे पहले दोनों पैरों को मिला करके सीधे खड़े हो जाना है और दोनों के पैरों के बीच तीन से चार फुट का अंतर होना चाहिए। बाएं हाथ को कान से लगाते हुए सीधा करें और श्वास निकालते हुए दाहिनी ओर झुकें। दाएं हाथ से पैर के अंगूठे को स्पर्श करें। श्वास भरते हुए सीध होकर हाथ बदलकर बाएं ओर झुकें। तो एक बार दाईं तरफ झुकना है और एक तरफ बाएं तरफ झुकना है, ठीक है। और इस आसन के क्या ही लाभ हैं? तो इस आसन के लाभ हैं कमर व कटी प्रदेश। कमर को ही कटी प्रदेश बोला गया है, तो कमर आपकी लचीली हो जाएगी, जो वहाँ पर चर्बी बढ़ी हुई है वो कम हो जाएगी, हाथ, कंधे और जो आपकी जांघें हैं वो शक्तिशाली और मजबूत हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं अर्ध मच्छिंद्रासन की। तो इसके अंदर क्या होता है, दोनों पैर सीधे करके सबसे पहले बैठ जाओ और इस आसन को देख लो कि ये क्या होता है। दोनों पैरों को सीधे करके बैठ गए और फिर उसके बाद दाएं पैर के घुटनों को मोड़े हुए एड़ी बाएं नितंब के बाहरी तल पर पहुंचाएं। बाएं को मोड़ें और बाएं एड़ी के दाएं घुटने के ऊपर ले जाकर उसके पास दाएं घुटने के साथ बड़ी एड़ी का पंजा जमा दें। ध्यान रहे बायां घुटना छाती के समीप रहे। अब कटी क्षेत्र से घूमें और दाएं कटी क्षेत्र, बच्चों समझ रहे हो ना, कटी क्षेत्र मतलब वही आपकी कमर, कमर से घूमें और दाएं बाजू से दाएं तरफ, यानी दाएं बाजू मतलब आपके दाएं वाले नाक से सांस निकालते हुए बाएं घुटनों को घेरते हुए इस हाथ से बाएं पैर के अंगूठों को पकड़ें और ग्रीवा यानी कि आपकी गर्दन धड़ से सिर बाईं ओर मुड़ जाए, इस तरह का करें और फिर इसी को दूसरी दिशा में घुमा दें। इससे क्या लाभ होगा? पहला तो आपकी रीढ़ की हड्डी मजबूत होगी, दूसरा नाड़ियों को लाभ होगा, चेहरे पर चमक आ जाएगी और लड़कियों के साथ एक और फायदा है कि उनके जो पीरियड्स हैं वो बिल्कुल रेगुलर हो जाएंगे। श्वसन तंत्र के लिए भी ये उपयोगी है और मोटापे को तो खैर रोकता ही है। अब ये थे मोटापे को कम करने के लिए आसन, ठीक है। अब हमारी जो दूसरी बीमारी है वो क्या है? वो है मधुमेह। अब मधुमेह को सबसे पहले जान लेते हैं है क्या। तो मधुमेह आमतौर पर चयापचय विकार के रूप में जाना जाता है। चयापचय को मेटाबॉलिक भी बोलते हैं, जिसमें रक्त में लंबे समय तक शर्करा अधिक पाई जाती है, यानी कि ग्लूकोज की मात्रा हमारे ब्लड में बढ़ जाती है। मधुमेह में या तो अग्नाशय प्राप्त इंसुलिन नहीं बना पाता या शरीर की कोशिकाएं बनाए गए इंसुलिन को ठीक से प्रतिक्रिया नहीं कर पाती, ये इस बीमारी में होता है। अब मधुमेह होने के कारण क्या है?
तो कुछ ना करना, पूरे दिन बैठे रहना, मम्मी की बात ना मानना, कोई काम ना करना, देर से उठना, जल्दी सो जाना, पूरा दिन टीवी देखना, म्यूजिक सुनना, ये सारे के सारे मधुमेह के कारण हैं। अब लक्षण क्या है मधुमेह के? तो व्यक्ति के अंदर थकान आ जाती है, बार बार टॉयलेट आने की समस्या हो जाती है, प्यास ज़्यादा लगने लगती है और भूख तो पूरा दिन लगती रहती है। तो ये कारण है मधुमेह के लक्षण के। मधुमेह से नुकसान क्या होता है अब? तो सबसे पहले तो आंखों से धुंधला दिखना शुरू हो जाता है, आपके जो गुर्दे हैं वो खराब हो जाते हैं, जिसके कारण पथरी बनने की समस्या हो जाती है। क्यों? गुर्दा खराब और पथरी शुरू। हृदय संबंधी रोग हो जाते हैं, वजन कम हो जाता है। इस तरह की समस्याएं हमें होती हैं किसमें? मधुमेह में। इसके अलावा कमजोरी, चक्कर, ये सब तो साथ में गिफ्ट में आ जाता है। आप बात कर लेते हैं मधुमेह से बचाव कैसे कर सकते हैं। इस बीमारी से व्यक्ति या तो बच सकता है या तो इसे नियंत्रण में रख सकता है। और ऐसा वो किस कैसे कर सकता है? अगर वो भुजंगासन करे, पश्चिमोत्तानासन करे, पवन मुक्तासन करें और अर्ध मच्छेंद्रासन करें। तो अर्ध मच्छेंद्रासन तो हमने पहले पढ़ लिया, अब बाकी बचे तीन आसन, उनको देख लेते हैं। अर्ध मच्छेंद्रासन सबसे पहले देख लो। योगी मच्छिंद्रनाथ के नाम से इस आसन को जाना जाता है। इसके अंदर दोनों पैरों को सीधा फैला दें, जैसा कि आपने ऊपर भी देखा है। मैं एक बार आपको उसकी पिक्चर दिखा देती हूँ, जिससे कि आपको दोबारा से वो आसन याद आ जाए। ये देखो, ये है अर्ध मच्छिंद्रासन। अब मैं इसकी डिटेलिंग को नीचे नहीं पढ़ूंगी, ठीक है। तो मधुमेह को ठीक करने में इस आसन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और अब विधि हम नहीं देख रहे हैं, हम बस इसके लाभ देख रहे हैं। लाभ क्या है? माइग्रेन सिर का, जो कि बहुत बड़ी समस्या आज के टाइम पे निकल के आ रही है। तो माइग्रेन ठीक होता है, ये रीढ़ के हड्डी के जो दोष हैं उन्हें दूर करता है, मतलब रीढ़ की हड्डी को मजबूत बनाता है। और जैसा कि पहले भी बता चुकी हूँ मैं कि लेडीज़ में जो पीरियड्स की प्रॉब्लम होती है उसको ठीक कर देता है, चेहरे में चमक आती है, अच्छे से खाना पचने लगता है, मधुमेह जैसे रोगों से मुक्ति मिल जाती है, फेफड़े और हृदय को भी बल मिलता है और साथ ही साथ जो आपके नितंब या फिर कूल्हे हैं वो भी मजबूत होते हैं। लेकिन इस आसन को किस अवस्था में ना करें, इस चीज़ को ध्यान रखें। अगर महिलाएं प्रेग्नेंट हैं तो वो इस आसन को ना करें। अगर आपको रीढ़ की हड्डी की बीमारी है या फिर आपको स्लिप डिस्क की कोई प्रॉब्लम है तो आप ये आसन ना करें। अगर आपकी गर्दन व कंधों में दर्द हो रहा है तो भी आप इसे अवॉइड करें। कूल्हे पर चोट लगी हुई है तो इस आसन को ना करें। घुटने एड़ियों के लिगामेंट खराब हैं तो भी इस आसन को ना करें।
अब मधुमेह में आराम देने वाले दूसरे आसन को देखेंगे। ये देखिए कितना सिंपल, और इसका नाम है पश्चिमोत्तानासन। जैसा कि हमने आगे पढ़ा है, जिन आसन में हम आगे की तरफ झुकते हैं उनको हम बोलते हैं पश्चिमोत्तानासन। क्या है, दोनों पैर सामने रखते हुए सीधे बैठ जाएं, श्वास भरे दोनों हाथों को ऊपर ले जाएं, सिर गर्दन में कमर के भाग को ऊपर की ओर खिंचाव दें, सांस छोड़ते हुए दोनों हाथों को नीचे लाएं, कमर के भाग को आगे की ओर करते हुए पैरों से लगा दें, हाथों के पैर से अंगूठे पकड़ें, कोहनियां जमीन पर लगा दें, माथा, छाती व पेट पूरी तरह से पैर में, आपके पैरों में लगे हुए होने चाहिए। तो ये है आपका पश्चिमोत्तानासन, जो कि लाभ करता है मधुमेह जैसी बीमारियों में। इसके अतिरिक्त पाचन शक्ति मजबूत होती है और अगर गैस प्रॉब्लम है तो गैस प्रॉब्लम ठीक हो जाती है, श्वसन प्रणाली मजबूत होती है, रीढ़ की हड्डी की गोटियां भी सीधी हो जाती हैं। इसके अतिरिक्त वही पीरियड्स की प्रॉब्लम में भी लाभदायक होता है। कब ना करें, स्लिप डिस्क की समस्या है तो ना करें, हार्निया की समस्या है तो ना करें, महिलाएं प्रेग्नेंट हैं तो ना करें, और इसके अतिरिक्त और कोई रोग है तो भी ना करें। अब बात कर लेते हैं तीसरा आसन पवन मुक्तासन। ये क्या करेगा, ये भी मधुमेह को ठीक करेगा। और इसकी क्या विधि है, तो पहले सबसे पहले इस आसन को देखते हैं कि ये कैसा होता है। ये देखिए, ये वाला आसन करने से सबसे पहले तो गैस संबंधी समस्या दूर हो जाएगी। तो कमर के बल पर सीधे लेट जाएं, एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों पांवों को मोड़ें, दोनों हाथों की उंगलियों का ग्रिप बनाकर घुटने से पकड़ लें। ठीक है, श्वास भरें, भरे हुए सांस में घुटने से पेट को अधिक से अधिक दबाएं। सांस छोड़ते हुए ठोड़ी को घुटने से टच करें। सांस लेते हुए सिर वापस तथा सांस छोड़ते हुए दोनों पांव वापसी की स्थिति में ले आएं। ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल सा है। और लाभ क्या-क्या है, पीठ और पेट की मांसपेशियां सशक्त होती हैं, वायु विकार यानी कि गैस की समस्या का इलाज होता है, आंतें, जिगर, आमाशय इस तरह के सभी विकार ये समाप्त कर देता है, मोटापा भी कम करता है और मधुमेह में सहायक है ही। कब ना करें, सर्वाइकल हो तब ना करें, गर्दन में किसी तरह का दर्द है तब ना करें, स्लिप डिस्क है तो ना करें, हृदय रोग है तो भी ना करें, और प्रेग्नेंट है तो तो बिल्कुल ही ना करें। अब बात आ जाती है भुजंगासन। ये भी हेल्प करेगा आपके मधुमेह के इलाज में। तो सबसे पहले पेट के बल लेट जाएं। ये देखिए जिस तरह से आपको ये चित्र दिख रहा है, ठीक है। पेट के बल लेट जाएं, दोनों एड़ियों को पंजों से मिला करके फर्श पे टिका दें या चटाई पर टिका दें और दोनों हाथों को मोड़कर चेहरे के दाएं बाएं ले आएं। कोहनियाँ अधिक से अधिक अंदर की तरफ हो, ध्यान रखें। माथा आपका ज़मीन से लगाओ, गर्दन पीछे की ओर इतना मोड़ें कि रीढ़ की हड्डी से आपका लग जाए।
श्वास धीरे धीरे भरते हुए धड़ को ऊपर उठा लें, सारा भार पेड़ों पर आ जाना चाहिए। हथेलियां आसन पर केवल स्पर्श करेंगी तथा श्वास आपका सामान्य रहेगा। और श्वास को छोड़ते छोड़ते धीरे वापस स्थिति पर आ जाएं। पहले धड़ और फिर माथा जमीन पर टिका दें। क्या लाभ होगा? पाचन शक्ति बढ़ेगी, यकृत मजबूत होगा, THYROID में भी लाभदायक है, गुर्दे ठीक प्रकार से कार्य करेंगे, कमर दर्द, गर्दन दर्द, तनाव, कब्ज, रक्त शुद्धि व स्त्री रोग में भी ये लाभ देगा। कब ना करें? रीढ़ की हड्डी में दर्द हो तो बिल्कुल ना करें, गर्दन में दर्द हो तो ना करें, अल्सर की समस्या हो तो ना करें, प्रेग्नेंट हैं तो ना करें, और अगर AASTHAMA की बीमारी है तो भी ना करें। तो दोस्तों, ये थे आपके दो बीमारियों के इलाज। पहली बीमारी मोटापा और दूसरी मधुमेह। आपने मधुमेह के लिए पढ़ा कौन से आसन करने चाहिए और आपने, अ, मोटापे के लिए पढ़ा कौन से आसन करने चाहिए। दोस्तों, आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और इसी तरह की दूसरी वीडियो यानी कि इसी चैप्टर से रिलेटेड सेकंड पार्ट देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बने रहें examachievement के साथ। धन्यवाद दोस्तों।